Hello friends, welcome to SSC maker. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जनरल अवेयरनेस के इंपॉर्टेंट टॉप 20 एमसीक्यू डिटेल में डिस्कस करेंगे। यह जनरल अवेयरनेस की सीरीज़ का Part-153 है, जो कि आपके आने वाले railway NTPC, group D, SSC CGL, CHSL, MTS bank और ऑल एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल है। ये क्वेश्चन हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं और बार बार रिपीट होते हैं। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो तक ज़रूर देखिएगा और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। उससे पहले दोस्तों आज का थॉट जान लेते हैं। आज का थॉट है, everything comes to us that belongs to us if we create the capacity to. दोस्तों इसका मतलब यह है कि जो कुछ हमारा है वो हम तक आता है यदि हम उसे ग्रहण करने की क्षमता रखते हैं। तो चलिए चलते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय खेल में एच आई एल का पूरा नाम क्या है? फुल फॉर्म बतानी है। तो दोस्तों वह है हॉकी इंडिया लीग। दोस्तों एच आई एल जो है भारत की हॉकी लीग है, जिसे पूरा नाम जो है इसका वह है हॉकी इंडिया लीग। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, U N F C C C का पूरा नाम क्या है? बताइए दोस्तों, फुल फॉर्म बतानी है। तो वह है United Nations Framework Convention on Climate Change. दोस्तों यू एन एफ सी सी जो है एक अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण संधि है जो जून उन्नीस सौ बयानवे में पृथ्वी सम्मेलन यानी अर्थ समिट रियो डी जेनेरियो में पराक्रमित हुई और मार्च उन्नीस सौ चौरानवे से प्रभावी हो गई थी। याद रखिएगा दोस्तों। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो SSC MAKER को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सी ई सी का अर्थ क्या है? बताइए। तो दोस्तों वह है चीफ इलेक्शन कमिश्नर। दोस्तों सी ई सी जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर, जो कि है भारत के निर्वाचन आयोग, ठीक है, भारत के निर्वाचन आयोग का प्रमुख होता है सी ई सी यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर। दोस्तों वर्तमान में जो भारत के निर्वाचन आयोग हैं कौन है, या मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूएफओ का विस्तार क्या है? तो दोस्तों वह है अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट। दोस्तों यूएफओ जो है आकाश में उड़ती हुई किसी अज्ञात वस्तु को कहा जाता है, जो कि है अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पीसीबी का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों वह है प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। दोस्तों इलेक्ट्रॉनिकी के संदर्भ में मुद्रित परिपथ बोर्ड यानी प्रिंटेड सर्किट बोर्ड, ये जो है दोस्तों एक विद्युत अवयव है। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फ्लिपकार्ट के वर्तमान मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ कौन है? बताइए दोस्तों। तो उनका नाम है कल्याण कृष्णमूर्ति। दोस्तों ये जो फ्लिपकार्ट है इसकी जो स्थापना वो कब हुई थी बताइए? तो दोस्तों वह हुई थी अक्टूबर 2007 में। और दोस्तों आप सभी जानते हैं जो फ्लिपकार्ट है वो भारत की एक ई कॉमर्स कंपनी है। इसका जो मुख्यालय है दोस्तों वह है बेंगलुरु में। और दोस्तों जो इसके फाउंडर हैं यानी इसकी जो स्थापना की थी वो कौन थे, उनका नाम क्या है? तो दोस्तों वह थे सचिन बंसल और बिनी बंसल। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आईसीसी के वर्तमान प्रेसिडेंट कौन है? तो दोस्तों उनका नाम है शशांक मनोहर। दोस्तों ये ये जो है आईसीसी, इसका जो मुख्यालय वो कहाँ पर स्थित है बताइए? तो दोस्तों वह है दुबई, संयुक्त अरब अमीरात में। फाउंडर जो है इसके, सॉरी जो दोस्तों जो इनके सीईओ हैं, मैंने आपको यहाँ पे बताया प्रेसिडेंट, और दोस्तों जो सीईओ हैं वो कौन है बताइए? तो उनका नाम है मनु साहनी। याद रखिएगा। और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप सभी जानते हैं sharing is the best way of learning, तो शेयर ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ के वर्तमान प्रतिनिधि कौन है? तो दोस्तों उनका नाम है टी एस त्रिमूर्ति। दोस्तों टी एस त्रिमूर्ति जो है वो स्थायी प्रतिनिधि है, जो कि मई 2020 को नियुक्त किए गए थे। यहाँ पे बात हो रही है दोस्तों डब्ल्यू एच ओ की, तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जान लेते हैं इससे रिलेटेड। इसका जो मुख्यालय वो कहाँ पर स्थित है बताइए? तो दोस्तों वह है जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों वह हुई थी 7 अप्रैल 1948 को। और दोस्तों ये जो डब्ल्यू एच ओ है यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ये विश्व के देशों के जो स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हैं, स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं पर आपसी सहयोग एवं मानव विकसित करने की संस्था है। और इसके अध्यक्ष कौन है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा वर्तमान। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नेपाल के प्रधानमंत्री कौन है? तो दोस्तों उनका नाम है खड़ग प्रसाद शर्मा ओली। दोस्तों ये तो होते हैं प्रधानमंत्री। अब बात करते हैं राष्ट्रपति की। तो राष्ट्रपति कौन है बताइए? तो दोस्तों उनका नाम है विद्या देवी भंडारी। ठीक है, नेपाल के बारे में बात हो रही है तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जान लेते हैं इससे रिलेटेड। नेपाल की जो कैपिटल है उसका नाम क्या है? तो दोस्तों वह है काठमांडू और लैंग्वेज बोली जाती है यहाँ पे नेपाली। याद रखिएगा सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2019 ग्लोबल पीस इंडेक्स के अनुसार सबसे शांतिपूर्ण देश कौन सा है बताइए दोस्तों।
तो दोस्तों आप सभी जानते होंगे वह है आइसलैंड। दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है 2019 ग्लोबल पीस इंडेक्स की। तो दोस्तों इसके अकॉर्डिंग जो सबसे शांतिपूर्ण देश है वह है आइसलैंड, उसके बाद है दोस्तों न्यूजीलैंड और उसके बाद आता है पुर्तगाल, नेक्स्ट है ऑस्ट्रिया एंड डेनमार्क। यहाँ पे बात हो रही है दोस्तों शांतिपूर्ण देश की। अब बात करते हैं अशांतिपूर्ण यानी कम शांति वाले देश। तो दोस्तों फर्स्ट पे है अफगानिस्तान, नेक्स्ट आता है सीरिया, देन दक्षिण सूडान, यमन और इराक। दोस्तों जो भारत का स्थान है शांतिपूर्ण देश में वो कौन सा है बताइए? तो दोस्तों वह है एक सौ इकतालीसवां। ठीक है, एक सौ तिरसठ देशों में से जो भारत की रैंक है वो है एक सौ इकतालीस, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अट्ठारह सौ छियानवे में आयोजित पहले आधुनिक ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की मेज़बानी किस शहर ने की थी? तो दोस्तों वह है एथेंस। दोस्तों प्रथम ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों का जो आयोजन है वह हुआ था 1896 में, ग्रीस के, जो ग्रीस है, ग्रीस के एथेंस शहर में, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से खेल को पुनः शामिल किया गया? तो दोस्तों वह है बेसबॉल। दोस्तों 2008 के बाद से बेसबॉल का जो आयोजन है ओलंपिक खेल में नहीं किया जा रहा। और दोस्तों जो कर्लिंग है, कर्लिंग शीतकालीन ओलंपिक खेलों की स्पर्धा है और 2020 के ओलंपिक खेलों में जो बेसबॉल है, बेसबॉल को पुनः शामिल किया गया था, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस खेल को ओलंपिक खेलों में पहली बार 2020 से शामिल किया गया? तो दोस्तों वह है कराटे। दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने 2020 में आयोजित होने वाले टोक्यो ओलंपिक खेलों में पांच नए खेल शामिल किए। इन पांच खेल जो नए खेल हैं उन खेलों में कौन-कौन से शामिल हैं? तो दोस्तों पहले हैं बेसबॉल, बेसबॉल सॉफ्टबॉल, नेक्स्ट है कराटे, उसके बाद है स्केटबोर्ड, सर्फिंग और स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय पुरुषों की वाटर पोलो टीम ने एशियाई खेलों में किस वर्ष स्वर्ण पदक जीता? तो दोस्तों वह है 1951 में। दोस्तों नई दिल्ली में संपन्न प्रथम एशियाई खेलों जो कि 1951 में वाटर पोलो स्पर्धा में भारत और सिंगापुर की टीमों ने भाग लिया था और भारत ने जो है 6-4 से सिंगापुर को पराजित कर स्वर्ण पदक जीत लिया था। और दोस्तों 1970 में बैंकॉक में भारत उपविभेज, सॉरी, उपविजेता रहा और 1982 में नई दिल्ली में भारत तीसरे स्थान पर रहा था। इसके अतिरिक्त दोस्तों जो भारतीय महिला वाटर पोलो टीम है उन्होंने 2010 के गुआंगजू एशियाई खेलों में जो है चौथा स्थान प्राप्त किया था, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में एशियाई खेलों का आयोजन कौन से साल किया गया था? तो दोस्तों वह हुआ था 1982 में। दोस्तों भारत जो है अब तक दो बार, जो कि है 1951 और नेक्स्ट है 1982, ठीक है, 1951 और 1982 नई दिल्ली एशियाई खेलों की मेज़बानी कर चुका है। उसके बाद दोस्तों जो आगामी एशियाई खेल हैं उसके जो मेज़बान देश है वो कौन-कौन से हैं? तो दोस्तों 2018 में था जकार्ता, पेलेमबंग, इंडोनेशिया। नेक्स्ट है दोस्तों 2022 जो कि है हांगझोउ चीन में। उसके बाद है दोस्तों 2026 जो कि है आइची प्रिफेक्चर नागोया जापान में। याद रखिएगा। और दोस्तों ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस और क्वेश्चन के लिए SSC MAKER को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हर सोशल साइट्स पेज पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, तो दूसरों की भी हेल्प कीजिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को मिली आज़ादी के वक्त भारत जो समय था वो क्या था? तो दोस्तों वह था आधी रात। दोस्तों 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को मध्य रात्रि आज़ादी प्राप्त हुई थी, मध्य रात्रि यानी 12 बजे। और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को केंद्रीय असेंबली में जनगण मन और इकबाल का गीत जो कि था सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, एम एस सुब्बालक्ष्मी ने गाया था। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो दोस्तों उनका नाम है चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। दोस्तों सी राजगोपालाचारी जो है 1948 से लेकर 50 के दौरान स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय और अंतिम गवर्नर जनरल थे। दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, मैंने बताया है स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय और अंतिम गवर्नर जनरल, ठीक है। और इस पद पर जो थे दोस्तों वे 26 जनवरी 1950 तक रहे थे और 1952 से लेकर 1954 तक वे मद्रास के मुख्यमंत्री भी रहे। और 1959 में विभिन्न मुद्दों पर कांग्रेसी नेता जो नेता थे कांग्रेसी नेता कांग्रेसी नेताओं से मतभेद के कारण उन्हें जो है कांग्रेस छोड़कर स्वतंत्र पार्टी का उन्होंने गठन किया था। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत की स्वतंत्रता के तुरंत बाद गोवा डैश राज्य था। तो दोस्तों वह था पुर्तगाली। दोस्तों भारत के स्वतंत्र होने के बाद भी जो गोवा है पुर्तगाली राज्य ही रहा, ठीक है, पुर्तगाली राज्य का हिस्सा रहा, किंतु पुर्तगाली शासक यानी गोवा वासियों की आकांक्षाओं को पूरा नहीं कर पाए और 19 दिसंबर 1961 को गोवा मुक्त करा लिया गया और इसे जो है दमन और द्वीप के साथ मिलाकर केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। और दोस्तों 30 मई उन्नीस को जो है गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया, ठीक है, 1987 में। और दमन और द्वीप को जो है अलग केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। दोस्तों यहाँ पर बात हो रही है गोवा की, तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जान लेते हैं इससे रिलेटेड। दोस्तों जो गोवा है, गोवा की जो कैपिटल है उसका नाम क्या बताइए? तो दोस्तों वह है पणजी। और दोस्तों जो वास्को द गामा है यहाँ का सबसे बड़ा शहर है। लैंग्वेज यहाँ पे बोली जाती है कोंकणी। और इस राज्य का गठन कब हुआ था? तो मैंने आपको बताया 30 मई उन्नीस सौ सत्तासी को, यानी 1987। और दोस्तों यहाँ के जो सीएम है उनका नाम क्या है वर्तमान? तो दोस्तों प्रेजेंट जो है वो है प्रमोद सावंत। गवर्नर है यहाँ के प्रेजेंट सत्यपाल मलिक। दोस्तों नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वह है 30 मई 1987 में जो गोवा है वो राज्य बना था और 1967 में आज़ाद हो गया था, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से वर्ष भारत पाक युद्ध नहीं हुआ? ध्यान से देखिएगा दोस्तों, तो वह है उन्नीस सौ बासठ में। दोस्तों भारत और पाकिस्तान के मध्य जो है अब तक चार युद्ध हुए, ठीक है। फर्स्ट है भारत पाकिस्तान युद्ध जो कि हुआ था 1947, उसके बाद 1965 और लास्ट 1971 एंड देन 1999। दोस्तों ये सारे जो हैं मुख्य हैं। और दोस्तों जो 1962 है इसमें क्या हुआ था? तो दोस्तों वह था भारत और चीन के बीच युद्ध, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस भारत पाक युद्ध के बाद ताशकंद घोषणा हुई थी? तो दोस्तों मैंने आपको बताया था वह है 1965। सॉरी दोस्तों मिस्टेक हो गया, इसको करेक्ट कर लीजिएगा। दोस्तों संयुक्त राष्ट्र के निर्देश संघर्ष विराम के बाद 1965 यानी भारत पाक युद्ध समाप्त हुआ और ताशकंद घोषणा को जारी किया गया। ताशकंद घोषणा पत्र पर पाकिस्तान के राष्ट्रपति अयूब खान और भारत के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने सभी विवादों का द्विपक्षीय वार्ता के माध्यम से हल निकालने और शांति से जीवन जीने के प्रयास हेतु हस्ताक्षर किए थे। और इस समझौते पर जो है 10 जनवरी 1966 को घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए गए थे, याद रखिएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये थे जनरल अवेयरनेस के important top twenty MCQ most important questions. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर ज़रूर करें और SSC MAKER को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच दोस्तों।